तो guysy, जासकी बेड हम बात करने वाले ही, VVocX B40 Pro Device के अदर आपने phone के अदर अपने app को clone कैसे कर सकति है, Clone that means duplicate होता है, यह फोसाप access करने के उसको clone करके दो WhatsApp कर सकते हैं, और दोनों में अलग-अलग numbers से register भी कर सकते हैं, अभी के डेट में कि आगी बहुत सारी multiple apps आ गई हैं जो support करती है clone app को जिसको आप easily clone कर सकती है well guys phone के अदर app को clone करने के 2 हैं मिलते हैं आपको display से भी clone करने का option मिल जाता है clone app का option मिल जाता है किसी किसी phone के अदर clone app भी होता है तो इसमें confusing create नहीं करना है जो भी आता है इसको just press करिए मैंने बताया था अभी के डेट में कि आप बहुत सारी multiple apps हो गई हैं जिसे आपका full support करता है clone app के लिए इवन e-commerce applications पर मिल जाएगी देख सकतो फिलिप कार्ट भी आपको दिख रहा होगा तो हम इसको भी clone कर सकते पेमें तुमाटित वाली application भी क्लोन है आपका phone पे भी आ जाता है तो यहां से clone करना है तो just press करेंगे इसको on button पे और यह clone हो जाएगा अब यहां पर आपको दिखाते है flip card हमारे phone के अंदर दो हो चुका होगा जाँ भी होगा बटराई कर लेते हैं कहां पर एक flip card search कर देते हैं यहां पर जैसे आपने flip card search करा तो यहां पर दो flip cards आपको मिल जाएगी और Netflix जो आपको right side में दिख रहा है यह भी clone होता है इसको भी कर सकते अब अगर display से करना है तो पहले तो इसको long press करना होगा इस टाइप से and delete कर देना मैंने जैसे delete करा अब वापस से आपको उसी app पर long press करना है इसमें आपको app clone का option मिल जाता ही परस्ट करेंगे तो settings में जाने की ज़रूद नहीं है आप directly अपने display से भी इस app को clone बना सकते हैं इस तरीके से आपने phone के अदर अपने applications को clone कर सकते हैं VOK V40 Pro device के अंदर